हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। आज हम क्लास वन वीकली एग्जाम के सब्जेक्ट कंप्यूटर के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। देखो number one, fill in the blanks, blanks को पूरा करना है। पी डैक्स आर डैक्स, ये क्या होगा? ये पार्ट होगा। P A R T, part मतलब एक अंश, कंप्यूटर का अंश विभाग। ये क्या होगा? ये कीबोर्ड होगा। K E Y B O A R D, keyboard. ये होगा button, B U T T O N, button. ये होगा monitor, M O N I T O R, monitor. Monitor भी एक कंप्यूटर का पार्ट है। ये होगा speakers, S P E A K E R S, speakers. ये होगा mouse, M O U S E, mouse. ये होगा screen, S C R E E N, screen. Then number two, do it. Mouse looks like a desk. Mouse कैसा दिखता है? एक रियल माउस की तरह दिखता है कि नहीं? तो यहाँ पर रियल माउस लिखना। Then B, C P U stands for, C P U का फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यहाँ पर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट लिखना। Then number C, keyboard is used for desk. Keyboard को हम कहाँ यूज करते हैं? टाइपिंग के लिए, तो यहाँ पर टाइपिंग लिखना। Then number D, C P U is called desk of the computer. CPU computer का क्या है? ब्रेन है, तो यहाँ पर ब्रेन लिखना। CPU is called brain of the computer. E, CPU storage and saves dash. CPU क्या स्टोर करता है और क्या सेव करता है? डाटा, तो यहाँ पर डाटा लिखना। Then F, keyboard smalls buttons are called dash. Keyboards में जो छोटे छोटे बटन्स होते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको की कहते हैं, तो यहाँ पर कीज लिखना। Then G, desk looks like a TV. TV की तरह क्या दिखता है? मॉनिटर, तो यहाँ पर मॉनिटर लिखना। Then H, UPS is also a part of a desk. UPS किसका एक पार्ट है? कंप्यूटर का, तो यहाँ पर कंप्यूटर लिखना। तो वैसे ही ये करेक्शन करना।